सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन में फ़ोटो खींचते हैं, जहां जाते हैं वहां पर फ़ोटो खींचने लगते हैं, फ़ोटो खींचने के शौकीन हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा आप अपने फ़ोन से सेल्फी वगैरह लेते हैं, तो आज के इस वीडियो में आपको दो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा, दो बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक्स के बारे में बताऊंगा जो कि आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। और मैं पूरे गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि आपको पूरी यूट्यूब पर इन दोनों सेटिंग्स के बारे में आज तक किसी ने भी नहीं बताया होगा और इसके बारे में आपको भी पता नहीं होगा। तो अगर आप कैमरे का दो ऐसे सेटिंग्स के बारे में जानना चाहते हैं जो कि आप अपने फ़ोन का मतलब पूरा सेटिंग्स ही बदल सकते हैं, मतलब पूरा उसको चेंज कर सकते हैं अपने कैमरे को, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, काफ़ी एक्साइटिंग वीडियो होने वाला है। ओके, तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं technical expert Baba YouTube channel. तो अगर दोस्त कैमरे की दो खास सेटिंग्स के बारे में आप जानना चाहते हैं तो सबसे पहले एक छोटा सा काम कर दीजिए। आप जो वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो को देखते देखते एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिए। और दोस्त अगर आप हमसे कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करिए। ओके, अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ कैमरे के दो बहुत ही खास सेटिंग्स के बारे में। तो यहाँ पर हम अपना जो कैमरा है, फ़ोन का कैमरा, उसे हम ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद यहाँ पर हम सबसे फर्स्ट सेटिंग्स की बात करते हैं। ओके, अब यहाँ पर जो आप जहाँ से आप मान लीजिए कि फ़ोटो वगैरह क्लिक करते हैं, जो बटन देख रहे हैं यहाँ पर आप जो बटन देख रहे हैं, इससे आप जो वो फ़ोटो वगैरह क्लिक करते हैं। ओके, अगर मान लीजिए कि आपको सेल्फी लेना रहता है तो मतलब फ़ोन को ऐसे धरते हैं, ऐसे कर कर मतलब कि धरते हैं और सेल्फी लेना चाहते हैं, तो ऐसे में क्या होता है कि हमारा जो अंगूठा है वो इस स्टिक तक जो है वो नहीं पहुँच पाता है, इस स्ट्राइकर तक जो है वो नहीं पहुंच पाता है, जैसे कि मतलब कि फ़ोन गिरने का भी डर रहता है। तो अब यहाँ पर दोस्तों आप एक ट्रिक लगा सकते हैं, जैसे कि इस बटन को ऐसे घसीट कर लाएंगे। ओके, तो यहाँ पर जहाँ मन वहाँ आप इसे छोड़ सकते हैं और आप इस पर क्लिक करेंगे ना तो फोटो क्लिक होगा। यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये बटन, इस पर आप फोटो क्लिक करेंगे आ, तो होगा। ये देखिए यहाँ पर जो है आ, जो वो कर सकते हैं। ओके, अगर मान लीजिए इसे रिमूव करना है तो सिंपली आपको इस पर जो है वो क्लिक करना है, आ, आ, मतलब दबाए रहना है, तो यहाँ पर माइनस का बटन आ जाएगा, तो इससे आप इसे यहाँ से हटा भी सकते हैं। इस माइनस वाले बटन पे क्लिक कर कर इसे हटा भी सकते हैं। अगर यहाँ पर लाना है तो सिंपली यहाँ से उठाकर और जहाँ मन वहाँ इसे आप छोड़ सकते हैं। तो बहुत ही कमाल का सेटिंग है, इससे आपका फ़ोन वगैरह भी गिरने का डर नहीं रहेगा और आप आसानी से सेल्फी वगैरह लेते रहेंगे। अब चलिए सेकेंड सेटिंग्स की बात करते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर जैसे कि आपको आना है सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे, सेटिंग्स में आएंगे, फ़ोन का सेटिंग जो होता है उस पर आएंगे और यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा शूटिंग मेथड्स। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो है ऑप्शन, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे ऊपर में ही वो ऑप्शन मिलता है प्रेस वॉल्यूम Press volume key to, okay. तो इससे अगर मान लीजिए कि अब अगर आप फ़ोटो क्लिक करना रहता है तो इस वॉल्यूम बटन से आप क्या करते हैं, कुछ नहीं कर पाते होंगे, इससे आप अपना वॉल्यूम वगैरह जो है वो कम करते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर कैमरा मेरा ओपन है तो यहाँ पर देखिए अभी मैं वॉल्यूम बटन दबा रहा हूँ तो यहाँ पर ऊपर में देख लीजिए वॉल्यूम यहाँ पर जो है ज़्यादा हो रहा है। लेकिन एक हम सेटिंग यहाँ पर करेंगे, देखिए यहाँ पर शूटिंग मेथड्स में जाएंगे और यहाँ पर हम जूम पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर जूम देख रहे हैं, इस पर हम सेट कर देंगे। सेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अब आपका जो कैमरा ओपन होगा तो अब आप वॉल्यूम नहीं बढ़ा सकते हैं, अपने इस बटन से ही जूम इन जूम आउट कर सकते हैं वॉल्यूम बटन से। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए वॉल्यूम बटन से हो रहा है, यहाँ पर मैं दबा रहा हूँ और ये देखिए वॉल्यूम बटन से ही अपना सारा कुछ जो वो कर सकते हैं, जितना जूम करना है उतना आप जो है जूम कर सकते हैं। तो काफ़ी कमाल का सेटिंग है ये भी, अगर आप इसे कर कर रखना चाहते हैं अपने कैमरे के अंदर तो कर कर रख सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये दोनों सेटिंग बहुत ही ज़्यादा कमाल का लगा। दोस्तों अगर आपको ये सेटिंग पसंद आया ना तो आप प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।